नमस्कार, मैं advocate Vikas Yadav एक बार फिर से स्वागत करता हूं आप सबका एक नई वीडियो में। इस वीडियो में हम देखेंगे कि कैसे हम cuet pg llm 2024 का हम फ्री में प्रिपरेशन कर सकते हैं यूट्यूब की हेल्प से। खास करके अगर आप देखें, अगर हमें D U, B H U, B B U में जाना है तो हमारा जो 300 नंबर का पेपर आएगा, 75 क्वेश्चंस आएंगे, पर क्वेश्चन आपको 4 मार्क्स मिलेंगे और अगर आप गलत करते हो तो आपको माइनस वन डिडक्ट हो जाएगा। तो हमारा जो टारगेट रहेगा D U, B H U, B B U के लिए वो 180 और 200 नंबर के लगभग आसपास आपके आने चाहिए। जनरल कैटेगरी से हो तो आप 180 में 5-10 आप ऊपर नीचे कर सकते हो, 170, 75 या 190 भी जा सकता है, 200, 210, 205 भी जा सकता है। अगर आप ई डब्ल्यू एस हो, ओ, ओ बी सी हो, एस सी एस टी हो तो आप 7 से आठ, आठ नंबर आप माइनस कर करके चलना, आपको उसके अकॉर्डिंग अपना टारगेट लेके चलना है। D U, B H U, B B U ये तीन यूनिवर्सिटी ऐसी हैं जिनसे अगर आप एल एल एम करोगे तो आपको काफ़ी एकेडमिक बेनिफिट मिलने वाला है। तो मैंने लगभग एक हफ्ते पहले एक वोटिंग आउट करवाया था, एक पोल करवाया था, उसमें मैंने पूछा था आपसे कि भाई अगर cuet pg llm की आपको प्रिपरेशन करनी है तो सबसे अच्छा मोड क्या रहेगा आपके लिए। तो लगभग 62 वोट्स आए थे उसके अंदर, उन, उसमें 82% लोगों ने माना कि सर हम जो आपके यूट्यूब पे पहले से रिकॉर्डेड lectures हैं उनको थोड़ी बहुत पढ़ लेंगे, थोड़ा बहुत रिफ्राइन आप करोगे तो हम उसको भी देख लेंगे, यानी वो फ्री पढ़ना चाह रहे हैं। ठीक है, कुछ लोगों ने माना, 8% लोगों ने कि भाई सर हम गूगल मीट पे आपकी क्लास ले लेंगे, पेड क्लास ले लेंगे, पर वीक 3 क्लासेस मिलेंगी आपको, 1499 रुपये का कोर्स था। कुछ लोगों ने माना कि भाई सर हमें 4 क्लासेस चाहिए 1999। कुछ लोगों ने माना कि सर 5 क्लासेस चाहिए, 2500 रुपये तक का लगभग ये कोर्स था। तो मेजोरिटी की हम माने तो भाई आपका साफ आपको दिख रहा है कि बच्चे फ्री में पढ़ने में ज़्यादा इंटरेस्टेड हैं, तो ठीक है, आपको कहीं पे भी ज़्यादा आपको किसी भी कोर्स को परचेज करने की जरूरत नहीं है, फ्रीली सारा मटेरियल अवेलेबल है। जो भी आपको एक टारगेट है 180-200 नंबर का, वो आसानी से आप यूट्यूब की हेल्प से कर सकते हो, कहीं पे भी आपको एक भी पैसा देने की जरूरत है नहीं। देखिए, मैंने अपने एक वीडियो में बताया था जहाँ पे मैंने एनालिसिस की बात करी थी cuet 2021, 22 और 23 के एनालिसिस की कि किस टाइप के क्वेश्चंस आ रहे हैं, कौन से सब्जेक्ट से ज़्यादा क्वेश्चन आ रहे हैं और कौन से सब्जेक्ट हमारी फर्स्ट प्रायोरिटी लिस्ट में होंगे, तो वो मैंने पूरा डिस्कस किया था। तो उसका ही एक ये स्लाइड है जो मैं आपके सामने यहाँ पे डिस्कस करने जा रहा हूँ, जो 2024 के लिए हमारे सामने कौन-कौन से इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट हो सकते हैं। तो जो आप फर्स्ट टेबल देख रहे हो सीरियल नंबर 1 से लेके 10, ये सारे वही सब्जेक्ट्स हैं जो आपके UGC NET का syllabus है। और मैंने आपको बार-बार कह रहा हूँ आपके 75 क्वेश्चंस आने हैं, तो उसमें से 50 से 55, 52 से 55, 57 क्वेश्चन आपके UGC NET के ही होते हैं, उसी पैटर्न पे आपका पेपर आता है। तो cuet कोई अलग एग्जाम नहीं है, UGC NET से थोड़ा सा हल्का होता है और जो AIBE का एग्जाम होता है लगभग उसके ही सिमिलरिटी का एग्जाम ये होता है। तो इसके अंदर ज़्यादा आपको दिमाग लगाने की जरूरत नहीं है कि मैं क्या पढ़ूं, कहाँ से पढ़ूं, जुडिशरी के कौन से क्वेश्चंस करूं, ऐसा कुछ नहीं है। एक आपको हर एक सब्जेक्ट की बेसिक नॉलेज होनी चाहिए, क्योंकि यहाँ पे सब्जेक्ट्स की वैरायटीज़ बहुत ज़्यादा है। एक पर्टिकुलर सब्जेक्ट से दस क्वेश्चन नहीं आ रहे, बल्कि चार पांच सब्जेक्ट से सब्जेक्ट मिला के दस क्वेश्चन आ रहे हैं, यानी कि हमें पूरा syllabus कवर करना पड़ेगा। एटलीस्ट नाइन्टी परसेंट syllabus तो करना ही पड़ेगा, eighty five to ninety percent syllabus अगर हमें एग्जाम में हम प्रिपरेशन सीरियस होकर करना चाह रहे हैं तो। तो आपने देखा होगा कि ये आपकी जो फर्स्ट टेबल है ये UGC NET की है, सारे इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट हैं, तो ये आपको फर्स्टली करनी है। उसके बाद आपको ये सेकंड टेबल करनी है सीरियल नंबर वन से फाइव, एंड फिर आपको थर्ड टेबल करनी है सीरियल नंबर वन से फोर, एंड लास्ट में टाइम बचता है तो आपको फोर्थ टेबल करनी है सीरियल नंबर वन से थ्री। तो इसके अंदर आप देखोगे जो जूरिस्प्रूडेंस है आपका, ये आपका AIB के syllabus में नहीं है, तो ये मैंने इसका आपके lectures नहीं मिलेंगे मेरे वीडियो पे, ठीक है। Public international law, international humanitarian law के भी आपको वीडियोस नहीं मिलेंगे क्योंकि वो AIB के syllabus में नहीं है। उसके बाद आपका जो ह्यूमन राइट्स है और women and child related rights laws हैं वो भी आपको वीडियो नहीं मिलेंगे। वुमेन एंड चाइल्ड से बात करें हम तो यानी कि आपका डोमेस्टिक वायलेंस हो गया, डोरी हो गया, ठीक है, आपका एक sexual harassment at work place हो गया। चाइल्ड की बात करें तो पोक्सो हो गया आपका, ठीक है, आपका जुवेनाइल जस्टिस वाला एक एक्ट हो गया। तो ये कुछ एक्ट हैं जो इनसे एक दो क्वेश्चन आ रहे हैं CUET एग्जाम में, तो आपको पढ़ने पड़ेंगे, ठीक है। एक आपका RTI act से भी क्वेश्चन आ रहा है, तो वो भी AIB की playlist में नहीं है। उसके बाद white collar crime and criminology से भी क्वेश्चन आते हैं CUET में, वो आपका AIB की playlist में नहीं है। एंड लास्ट आपका जो इंटरप्रिटेशन ऑफ स्टैट्यूट है and banking and insurance law है, ये भी आपकी AIB की playlist में नहीं है। अगर मैं बता दूं आपको तो जूरिस्प्रूडेंस और PIL अगर इन दोनों को देखें तो लगभग सात से आठ टोटल इन दोनों के मिला के क्वेश्चन आपके CUET में आते हैं। तीन इसके आ जाते हैं, चार इसके या चार इसके, तीन इसके, ऐसे करके क्वेश्चन आते हैं। ह्यूमन राइट्स और वुमेन एंड चाइल्ड से बात करें हम तो एक क्वेश्चन इसका आता है, एक से दो क्वेश्चन, एंड RTI से एक क्वेश्चन आ रहा है, तो लगभग आपके सात और आठ और एक नौ, नौ से दस क्वेश्चन यहाँ से हो निकलते हैं। और आपके इन दोनों से बात करें तो तीन क्वेश्चन निकलते हैं, तेरह क्वेश्चन हो गए हैं। और इन दोनों से बात करें तो एक के क्वेश्चन निकलता है, तो ये कुल मिला के आपके पंद्रह क्वेश्चन हैं सेवेंटी फाइव में से जो मेरे यूट्यूब चैनल पे वीडियोस अवेलेबल नहीं है इस टॉपिक के रिगार्डिंग। आप बल्कि साठ जो क्वेश्चन है, पिछहत्तर में से साठ क्वेश्चन का syllabus वो मैंने आपको अपनी AIB playlist में करा रखा है, यानी अस्सी परसेंट syllabus आपका सोलह सौ से ज़्यादा question solve question, bare act में से कौन सी लैंग्वेज उठाई है, कहाँ से क्वेश्चन उठाया है, इंडेक्स को कैसे यूज़ करना है, एक एक चीज़ मैंने आपको अपने AIB की playlist में लगभग पचास पचपन के आसपास वीडियोज़ हैं, काफ़ी लोगों ने उसको पसंद किया है। और केवल AIB की playlist की मदद से ही आज आप मुझको सुन पा रहे हो, क्योंकि अगर वो अगर मेरा playlist थोड़ा लोग नहीं देख पाते तो शायद मेरे वीडियोस इतने नहीं चलते। तो आप AIB playlist का पूरा आप अच्छे से यूज़ कर सकते हो।
1600 से प्लस ज़्यादा क्वेश्चन है। प्लस जो 10 दिसंबर को ए आई बी एटीन हुआ था वो मैंने डेढ़ घंटे का पूरा पेपर सोल्व करा रखा है। अगर आप उसे भी कर लोगे तो पाँच से सात क्वेश्चन केवल एक ही वीडियो से निकल जाएंगे उससे आपके। तो आपका मेन टारगेट सबसे पहले यही होना चाहिए कि आपको ए आई बी playlist जो मेरी है वो आप कवर कर लो एक बार। 80% syllabus आपका cuet का कवर हो जाएगा। 1600 से ज़्यादा क्वेश्चन है, आपको 75 ही क्वेश्चन करने होते हैं। जैसे आप ये वाला टारगेट कंप्लीट करते हो तो उसके बाद मैं जो cuet की playlist है उसके अंदर जो आपका रेस्ट 20% syllabus है, यानी कि ये जो अंडरलाइन, अंडरलाइन जो व-, व-, सब्जेक्ट्स हैं ये सारे 20% syllabus का पार्ट बनता है। तो ये मैं आपको cuet playlist में धीरे-धीरे करवा रहा हूँ। जैसे आपको पता होगा कि मैंने दो वीडियोस ऑलरेडी अपलोड कर दिए हैं जूरिस्प्रूडेंस के रिगार्डिंग। जूरिस्प्रूडेंस में हमने सोर्सेज ऑफ लॉ पूरा कंप्लीट कर लिया है कि भाई सोर्सेज ऑफ लॉ से अगर cuet वाले, UGC NET, CLAT PG, कोई भी एग्जाम, जुडिशरी वाले भी अगर जूरिस्प्रूडेंस से क्वेश्चन पूछेंगे सोर्सेज ऑफ लॉ से तो आपका क्वेश्चन छुटेगा नहीं। मैंने डिटेल में काफ़ी अच्छे से करा दिया है, लगभग एक घंटे का वीडियो है। उसके बाद फिर हम कर रहे हैं स्कूल्स ऑफ जूरिस्प्रूडेंस, उसके अंदर हमने एनालिटिकल स्कूल को कंप्लीट कर लिया है। ये भी लगभग 40 से 45 मिनट का वीडियो है। हम डिटेल्ड स्टडी कर रहे हैं क्योंकि आपका जूरिस्प्रूडेंस, पब्लिक इंटरनेशनल लॉ बच्चे एलएलबी के कोर्स के टाइम इतना नहीं पढ़ते हैं ध्यान से, तो इन दो सब्जेक्ट्स को हम अच्छे से डिटेल में पढ़ेंगे, ठीक है, क्योंकि ये आपके थोड़े से आपके बोरिंग सब्जेक्ट्स भी होते हैं, तो इसके अंदर आपको थोड़ा सा ऐसा चाहिए कि हाँ भाई थोड़ा सा इंटरेस्टिंग वे में पढ़ाया जाए। तो मैं पूरी कोशिश कर रहा हूँ कि आपको थोड़ा इंटरेस्टिंग वे में पढ़ाया जाए। तो ये आपका टारगेट होना चाहिए। पहले आप ये AIB playlist कंप्लीट करिए, उसके बाद थोड़ी स्टेबिलिटी आएगी आप में कि हाँ कि मैंने काफ़ी syllabus को कवर कर लिया है, कैसे क्वेश्चंस आ रहे हैं उनको आप जो भी क्वेश्चंस हैं उनको आप अपने बेयर एक्ट में मार्क करिए, कौन सा सेक्शन इंपॉर्टेंट है उस सेक्शन को आप अच्छे से समझिए, उसके इंपॉर्टेंट इंग्रेडिएंट्स याद करिए, क्योंकि आपको एग्जाम में बेयर एक्ट नहीं मिलेगा, AIB में बेयर एक्ट मिलता है तो बच्चों को थोड़ी आसानी हो जाती है। आपको चीज़ें याद करनी पड़ेंगी। एक आप कॉपी ले लीजिए, नोट्स बना लीजिए, उसमें पर्टिकुलर सब्जेक्ट का नाम लिखिए, कॉन्स्टिट्यूशन या administrative law, family law, family law में मुस्लिम लॉ, वो भी जो भी मैंने क्वेश्चंस कराए हैं उनको आप वहाँ पे लिखिए और उसके बाद अपना एक नोट्स बना के, शॉर्ट नोट बना के आप अपना काम कर सकते हो। काफ़ी आपको इससे हेल्प मिलने वाली है। ऐसे ही आप अपना cuet वाली playlist में कर सकते हो। जैसे ही आपके ये दो काम हो जाते हैं उसके बाद हम क्या करेंगे, जो फेब एंड होगा आपका फरवरी एंड और मार्च के फर्स्ट वीक में हम शुरू कर देंगे, क्योंकि लगभग 15 से 20 मार्च के लगभग आसपास आपका एग्जाम हो सकता है। 11 मार्च से एग्जाम शुरू हो जाएंगे, टेंटेटिव जो डेट है तो 15 मार्च के हम लगभग मान के चलते हैं। तो लगभग हम आखिरी के जो दो ढाई हफ्ते होंगे उसमें हम केवल क्या करेंगे, केवल मिक्स एमसीक्यू करेंगे, यानी कि सब्जेक्ट वाइज प्रिपरेशन नहीं। अब काम है हमारा कि एग्जाम में जो 75 क्वेश्चन आएंगे हमें अपनी मेंटेलिटी उसी के अकॉर्डिंग प्रिपेयर करनी है, क्योंकि एग्जाम में ऐसा नहीं होगा कि तीन क्वेश्चन लगातार सीआरपीसी के आगे, लगातार फिर अगले तीन क्वेश्चन आईपीसी के आएंगे। आपको एक क्वेश्चन सीआरपीसी का दिखेगा, फिर आईपीसी का, फिर फैमिली लॉ का, फिर जूरिस्प्रूडेंस का, फिर कॉन्स्टिट्यूशन का।
ऐसे कर करके 75 क्वेश्चन आएंगे। तो आपको अपने दिमाग को इस तरीके से सेग्रीगेट करना आना चाहिए कि आप तुरंत एक अलग सब्जेक्ट पे स्विच ऑन कर पाओ। तो हम एक करेंगे मिक्स क्वेश्चन की सीरीज करेंगे पूरा, उसके अंदर हम UGC NET और जुडिशरी के जो भी previous year questions हैं उसको डिस्कस करेंगे। लेकिन हम एक चीज़ यहाँ पे थोड़ा ध्यान देंगे कि हम जो एक्सप्लेनेशन पार्ट होता है क्वेश्चन में कि भाई इसका आंसर ऐसा क्यों आया, और थोड़ा डिटेल्ड एनालिसिस जो क्वेश्चन का होता है, जो मैंने अपने AIBE playlist में और जो CUET की प्लेलिस्ट में मैं कर रहा हूँ करंटली, वो हम इस वाले फेज में नहीं करेंगे। क्यों नहीं करेंगे? क्योंकि अगर हम वो करने लग जाएंगे तो हमारे जो टारगेट है हमारा कि हम मैक्सिमम मैक्स, मैक्सिमम MCQ अटेम्प्ट करें जिसके आपको एग्जाम में हेल्प मिले। लगभग मेरा टारगेट है कि हज़ार बारह सौ एमसीक्यू एग्जाम से पहले हम मिक्स एमसीक्यू करके चलें, वो आपको बहुत हेल्प करेंगे। एक एमसीक्यू preparation, कोई भी एमसीक्यू टाइप एग्जाम है तो आप उसको इग्नोर नहीं कर सकते, भले ही आप कितना ही डीप में पढ़ लो, लेकिन जब तक आप एमसीक्यू प्रैक्टिस नहीं करोगे आपका पढ़ना बेकार है। तो हमारा पूरा फोकस यही रहेगा कि एक्सप्लेनेशन में थोड़ा हम कम ध्यान देंगे, लेकिन हम एमसीक्यू प्रैक्टिस बहुत ज़्यादा करेंगे, जितना हमसे हो सके पूरी हम वो कोशिश करेंगे। तो ये हमारा सिनारियो है, इसी अकॉर्डिंग आपको cuet pg llm की प्रिपरेशन करनी चाहिए। डेफिनेटली आपको जो अपना ड्रीम कॉलेज है, यूनिवर्सिटी है, मेरे अकॉर्डिंग आपको मिल जाना चाहिए। वीडियो अच्छा लगा है वीडियो को लाइक करिए, खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए, देश का ख्याल रखिए। जय हिंद।